नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और वैकेंसीज से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर विजिट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है E P F alert app, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं हर हफ्ते ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आती हूँ, पर्टिकुलर पोस्ट की डिटेल वीडियोस, ताकि आपको इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे UPSC CAPF ASSISTANT COMMANDANT post के बारे में। तो इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। तो CAPF की जो फुल फॉर्म है वो central armed police forces exam, जो ईयरली बेसिस पे कंडक्ट की जा कराए जाते हैं यूपीएससी के द्वारा एलिजिबल कैंडिडेट्स को रिक्रूट करने के लिए वेरियस फोर्सेस के लिए, जैसे कि border security force, central industrial security force, central reserve police force और सशस्त्र सीमा बल। तो आप देख सकते हैं ऐसी कुछ फोर्सेस में रिक्रूटमेंट के लिए इसका एग्ज़ाम कराया जाता है हर साल। तो इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इसके लिए जो एज होनी चाहिए होनी चाहिए 20 से 25 साल। जो ज़रूरी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए तो उसके लिए बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से जो गवर्नमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइज हो। और जो कैंडिडेट्स अपीयर कर रहे हैं ग्रेजुएशन एग्जाम में और या फिर वेट कर रहे हैं अपने रिजल्ट का, वो भी UPSC CAPF exam के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस तरह से आप देख सकते हैं इसकी ज़रूरी क्वालिफिकेशन है। अब इसका जो exam pattern है मैं उसके बारे में बताऊंगी। 3 राउंड होते हैं। पहला राउंड होता है रिटन टेस्ट, दूसरा राउंड होता है फिजिकल एबिलिटी टेस्ट, तीसरा राउंड होता है इंटरव्यू यानी इंटरव्यू यानी कि पर्सनैलिटी टेस्ट। तो फिजिकल स्टैंडर्ड जो कि जानना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि फिजिकल स्टैंडर्ड और मेडिकल स्टैंडर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। बहुत सारे लोग उसी में रह भी जाते हैं कई बार। तो इसके लिए हाइट जो होनी चाहिए मेन की वो होनी चाहिए 165 सेंटीमीटर, वुमेन की होनी चाहिए 157 सेंटीमीटर। जो वेट होना चाहिए मेन का वो होना चाहिए 50 केजीज और वुमेन का होना चाहिए 46 केजी। अब अगर हम इसका मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें जो बहुत ही ज़रूरी है, तो आई साइट का डिस्टेंस विजन जो होना चाहिए होना चाहिए सिक्स स्लैश सिक्स या फिर सिक्स स्लैश सिक्स और six slash nine better eye corrected vision. और जो वर्स्ट आई करेक्टेड विजन है वो है six slash twelve, six slash nine. जो नियर विजन होना चाहिए वो एन सिक्स होना चाहिए और बेटर आई, और वर्स आई होना चाहिए एन नाइन। तो ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है जानना आई साइट, क्योंकि इसकी वजह से भी बहुत लोग कई बार रह जाते हैं। तो ये आई साइट है, ये विजन के बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी। अब अगर हम बात करें रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती है, तो अलग-अलग फोर्स की कुछ अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। बीएसएफ की होती है ट्रांस बॉर्डर क्राइम को स्टॉप करना यानी कि रोकना, एंट्री और एग्जिट जो है अनऑथराइज पीपल की, इंडियन टेरिटरी से, उससे बचाना। और कोई भी अगर इलीगल एक्टिविटी हो रही है जैसे कि स्मगलिंग स्पेशली बॉर्डर्स पे, तो उसको रोकना। सीआरपीएफ जो है वो रायट्स को कंट्रोल करती है, क्राउड्स को कंट्रोल करती है। साथ ही वाइटल इंस्टॉलेशन और वीआईपीज जो हैं उनको प्रोटेक्ट करना, प्रोटेक्शन के टूवर्ड्स काम करना इन्वायरमेंट की। और उसी के साथ सभी फोर्स की अलग अलग रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, तो मैं आपको कुछ फोर्स की बताया। आईटीबीपी की होती है वीआईपीएस को प्रोटेक्ट, वीआईपीज़ को प्रोटेक्ट करना, उनको बचाना, बैंक्स को बचाना, सेंसिटिव इंस्टॉलेशन को बचाना, चेक रखना इलीगल एक्टिविटीज़ पे, जो कोई इलीगल एक्टिविटीज़ तो नहीं हो रही बॉर्डर पे, जैसे कि स्मगलिंग, इलीगल इमाइग्रेशन। एसएसबी में होती है इंडियन बॉर्डर्स को गाइड गार्ड करना नेपाल और भूटान के साथ, और इलीगल एक्टिविटीज़ के समय पे एक्शन लेना। सीआईएसएफ की होती है सिक्योरिटी प्रोवाइड करना 356 इंडस्ट्रियल यूनिट्स में, गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में, फैसिलिटीज़ में, ऑल ओवर द इंडिया में। तो ये कुछ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आप देख सकते हैं। बहुत ही रेप्यूटेड पोस्ट है, इसकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बहुत रेप्यूटेड है। इसमें काफ़ी रेप्यूटेड फोर्स है, I T B P, S S B, C I P F, sorry C I S F. तो C A P F A C A बहुत ही रेप्यूटेड पोस्ट है, इसकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी काफ़ी अच्छी हैं। अब अगर हम बात करें तो सैलरी भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की जाती है। बेसिक पे fifteen thousand six hundred, dearness allowance है twenty six thousand two fifty, grade pay five thousand four hundred, in hand salary जो होती है वो forty four thousand one hundred thirty five. तो सैलरी भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की जाती है। इसके जो अलाउंसेस, पर्क्स एंड बेनिफिट्स हैं वो है house rent allowance, dearness allowance, medical allowance, special duty allowance, hardship allowance, transport allowance और मनी फॉर राशन। तो आप देख सकते हैं बहुत ही रेप्यूटेड पोस्ट है, काफ़ी अच्छी इसकी JOB PROFILE है, काफ़ी सारे अलाउंसेस भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आई होप आपको इस वीडियो में इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल पाई होगी। ऐसी वीडियोस के साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप इससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो हमारे कम्युनिटी प्लेटफॉर्म community dot exampathfinder dot com पे विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और government job updates, government job notification, admission updates, admission notifications के लिए आप हमारे alert platform alert dot exampathfinder dot com पे विजिट कर सकते हैं, या फिर हमारे ई पी एफ ऐप जो है ई पी एफ अलर्ट ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।